नमस्कार आदाब मैं आनूफ सोनी क्राइम पिट्रोल सतर के ब्लैक हैडलाइन्स अध्याए के आज के एपिसोड में आप सब का स्वागत करता हूँ पता नहीं उपर वाले ने किस मिट्टे से बना हैंच लड़की देखते हैं या आउट अप कंट्रोल हो जाता हूँ अजीब सा फितूर चड़ने लगता है तनमलान में अजीब साफ़ लगता है आप लगता है तनमलान में आप लगता हैंग कर दो दो अजीब साफ़ लगता हैंग कर दो बना आप लगता हैंग कर दो कर दो दो कर दो अच्छा नहीं होगा सिफ्रास यहां क्यों खड़े अरे कुछ नहीं बाइजान बस देख रहा था हमारी बीविया कितना काम करती हैं कैसे मश्रूफ रहती हैं काम में और तुम काम मश्रूफ थे दिन पर से दिखाई नहीं दिये देगा बाइजान आपकी बेहन एक बार मुझे देखना लेना तो करता इनका क्यों मिस्कर रहते हैं अमें कमाल की जोडिये तुम दोनों की एक साथ होते हो ना तो रौनक आ जाती है अरे कहां बाविजान दूर के डोल सुवाने होते हैं वरना किसमत तो अरवास भाई की अच्छी है जो आप उनके गले का हार बनी हमारी किसमत पर तो कांट उनके लगें बस अच्छा बहुत चुप्ती हुना में वही बताती हूं और आशा यह जा है उनका रठ टावी और अच्छा रचा करें तो अच्छा की तटना आप तो और देखा तेरी मस्ती बावी के कपड़े खराब हो गए है तुम्हारे गा अगे कोई बात देना अग क हाँ मम्मी, हाँ बस ओफिस से निकल गई हूँ थान से आना मम्मी, आप जादा टेंशन मत लीजे अच्छा मम्मी एक बात बताना, वो राजयन मेरा लैपटॉप रिपेर करके देग या नहीं, तेले लैपटॉप तो नहीं आया अरे, कितना बड़ा जूटा है मुझसे तो कह रहा तब दो पैर तक रिपेर करके घर पहुचा दूगा चलो, मैं जा के देखती हूँ आप भाहिया, सम्तान अगर पालाण तरफरास हाँ इतनी रात में चार रहा है कुछ भी नहीं पुरानी आदे ताजा कर रहा था पुरानी आदे? लाफटोप में? आईशे, इक्टा कर रही हो तुम? शाधी की वीडियो देख रह था यार तुम मारी शाधी की वीडियो देख रह था ना? मैं भी देखते हूँ तुम बिल्कुल ही पुछे पड़ याती हो शाधी का वीडियो देख रहते है या किसी की सुहाग राद? कुछ भी हाँ आच्छा यह सब बोलके मूड बनाया जा रहा है ना? फैमिली प्लैनिंग है ना? छोड़ो सर्प्रास जब भी तुम्हारे पास आने यह कोशिश करता हो तुम दूर कर देती हो मुझे क्यों? मार नहीं बननाया या फिर बोर हो गई हो तुम मुझसे तुमना एक दम टूमच हो चल यल्दी से स्माइल दो चली फिर कहते हैं कि इनसान अपने तौर तरीके बदल सकता है लेकिन फित्रत बदलना बहुत मुझकल काम है और अगर फित्रत बुरी हो तो उसके फितूर और भी खौफनाक होते हैं और ऐसे फितूर में जीने वाले कभी पीछे मुड़कर नहीं देखते जबकि आगे सिर्फ तबाई होती है और ऐसी ही तबाई सर्फरास का भी इंतजार कर रही थी हत्या भले ही सर्फरास की हुई थी लेकिन वो फितूर नहीं मरा था जो इंसानी दिमाग से सोचने समझने की ताकत छीन लेता है मरने वाला सर्फरास भले ही बदनाम था लेकिन मारने वाला एक अरसे तक गुमनाम था ये एक ऐसा मर्डर केस था जिसको हेडलाइन तब मिली जब एक और इंसानी फितूर गुनाह के पाउं पसार रहा था भाईया जरा आराम चिलाए अप अप कि एंग ए बाब कि स Was छोड़ो! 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 तुपीनित! कुछ पता चला दिख्ती का? नहीं! वो राजन की दुकान पर अपना लैप्टॉप लेने नहीं पहुंची वो और उपसे वालों से भी कुछ पता नहीं चल रहा सर, मैंने ही फोन किया था आपको यहीं स्यागवा करके ले गए सर मैं उन्हें यहीं समतानगर लेकर जा रहा था इतने में वैं से दो लड़किया और उठा कर ले गए सर उस गाड़ी का नमबर नोट किया जिसमें लड़की को लेके गए? नई सर, सब कुछ इतना जल्दी हो गए कुछ समझ भी नहीं आया सर लेकिं सर, वैं ब्लू कलर की थी सर दीपती किटनापिंग केस देखते ही देखते इतना बड़ा बन गया था कि ए केस तुरंत क्राइम ब्रांच को सौंतिया गया जैन सर, जैन, क्या अपरेट? सर, बुर्यवाली कॉंप्लेक्स से किटनापिंग इस स्पोट तक उस ओटो का ट्रेल चेक किया जहां-जहां से सिटी भी मिला, वहां उस ओटो के पीछे वैसी कोई ब्लू बेन नहीं दीगे सर और जहां किटनापिंग में कुई थी, वहां सी सिटी भी नहीं था, इसलिए वैन आगे किस डिरेक्शन में गई, इसका ट्रेस भी नहीं मिला किटनैपिंग वेवे सोला गंटे हो गया है, पता नहीं सवक लड़की इस हाल में हुए, और तुम कह रहे हैं कुछ भी ट्रेस नहीं हुआ है वह वह ज़रूर किटनैपिंग इसपोर्ट से जंगल की तरफ गई होगी, उस डिरेक्शन में चेक किया है जिया सर, वहाँ पूरी रात पेट्रोलिंग होई है, और उस पेच में कहीं ही सेसीड भी नहीं सर, और ज्यादा तर इस ट्रीट लेट्स खराब पड़े मैं मानता हूँ क्रिमजल से इन बातों का अफादा उठाते हैं, एकि आम ये एक्सक्यूज नहीं दे सकते पता है न, मीटे वैश कितना बाबाल हो रहा है सर, सर जिस लड़की की किन्नैपिंग होई थी उसकी पहचान पता चल गई है कल देर रात एक दिप्ती नाम की लड़की की मिसिंग अपनेट फाइल हुई थी और ये दिप्ती उसी एरिया में रहती है जहां से किन्नैपिंग होई थी सर, मैंने ओटो वाले को इस लड़की की फोटो दिखाई तो उसने का कि वही लड़की है जो उसके ओटो से किन्नैप होई थी जोड़की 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 अरे लेकिन कुछ तो पता कीजिए दो दिन हो गया उससे गायब होई हुए आप मैं मैं लेकिन मैं मैं आपको कॉल करता हूँ थोड़ी देल में क्या तीप्ती किड्नैप हुई है आपको किसी तरह की कोई फरोंती का कॉल है या नहीं सर किसे पच्छा के आपको एक लड़का दिप्ती को काफी दिनों से परिशान कर रहा था कौन लड़का पता नहीं सर लेकिन काफी टैम से दिप्ती परिशान लग रही थी कुछ दिन पहले वो फोन पे किसी के साथ जगड़ा कर रही थी, तब ही इस बात का पता चला। देखो, तुम जो कोई भी हो ना, यह हरकते करना बंद कर दो, वरना बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। क्या बात है बिटा, किसी बात कर रही थी? मालूम नहीं ममा कौन है, आए दिन मुझे ब्लैंक कॉल करता रहता है, और आजकल तो मेरा पीछा करना भी शुरू कर दिया है, और ममा आज तो उसने हदी कर दी मतलब इतना सब कुछ दिप्टी के साथ हो रहा दिन, तो अब लोग ने प्रिस कंप्लेइन क्यों नहीं की? यहीं गल्ती हो गई सर, पता नहीं था कि दिप्टी के साथ, नहीं सर, प्लैस उसका पता के ज़िए सर तेखे हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, यह काम है हमरा, आप लोग ने कल दिप्टी को आखरी बार कब देखा था? जी, कल सुबा, जब ओफिस जा रही थी, कहां ओफिस है दिप्टी का? जी, बोरी वली में, एबल कंप्यूटर इस नाम की कंपनी है, वहीं पर सेल्स एक्सिकेटिव है, ओफिस से निगते वक्त उस ते अपने ममी को फोन भी किया था, अच्छा ममी एक बात बताना, वो रा मैं राजन की दुकान पर गया पूछने के लिए, तो वो कहने लगा कि दीप्ती वहां भी नहीं पहुंची, वे, राजन की शॉप कहा है, आजर, दीप्ती मेड़ मेरी पुराने कस्ट मार है, उन्हों नहीं अपना लैप्टॉप ठीक करने के लिए मुझे दिया था, राज राजन भाई मुझे बहुत लेट हो रहा है, आप इसको सही कर आए घर पहुंचा देना बज, आप इसे भी रखो, और पहुंचा देना आपकी के अरे मैडम, दो मेरे मेरे में देख रूप करने गया है, राजन भाई लैप्टॉप रिपेर हुआ या नहीं हुआ, हाँ बि जलो ठीक है, फिर मैं ही आखर ले जाती हूँ लेकिन फिर वह आई नहीं रात में उनके पापा आये थे दीप्ती को लेके काफी परिशाक से दीप्ती की किटनेपिं पर पासम ही हुई थी तो में इस बारे में कुछ पता नहीं चला को आजनेपा ग्समार से परिशा राधियों कि दीप्ती के पाइल रस ने बताया कि ब्लैंक कॉल करता ब्लैंक को ब्लैंक इस्टोग करता इस ब्लैंक काफी के चॉन है तो जहां-जहां जुक्ती का नहीं जाना था वहांसी सिटीवी फटेचेकर ये लड़का दिप्टी के ऑफिस गली मौन में कहीं से भी तनेक्टेट हो सकता है अरे भाई साब कमाल करते हैं आप भी इतना सब कुछ हो गया आपने बताया भी कि लड़का दिप्टी को परिशान कर रहा था अब इतने गयर और इतने पराय हो गए हैं हूँ अब ये से बात करने के हालत में नहीं हैं हम लोग अब भाई साब हम समझ सकते हैं लेकिन हम ऐसे हाथ पर हाथ रखे नहीं बैठ सकते हैं आपास आप कुछ तो बताई दीप्ती के किड्नैपर्स तक पहुँंचने के रिए दीप्ती के आफिस, घर, महले हर जगा पूछताच की जा रही थी लेकिन दीप्ती को सही सलामत ढूनने की पुलिस की कोशिश अब नाकाम हो गई थी हालत देखकर तो लग रहा है जर इसके साथ रेबी हुआ है यह जगे किड्नैपिंग लोकेशन से साथ किलोमेटर दूर है आज वाद पता करो शायद किसी से उस ब्लू कलर की वैं के बारे में पता चल जाए जिसमें दीप्ती किड्नैप हुई थी वो कैसा अजिप्ती अजिप्ती इस लड़के को जानते आप नहीं सर क्या इसी लड़के ने संगेत नान में इसका इसका नमर हमें दिप्ति के एख रिकॉर्डस में, इन्फेक्ट यह अपने दो अगलग नंबर से दिप्ति को काल करता था तर एक नट मैंने इस लड़के को ईग देखा है हा सर इस लड़के को उने दिप्ति के साथ देखा था तिप्ती बहुत गुष्से में लग रही थी जब मैं वहाँ पहुचा तो लड़का चला गया वहां से तिप्ती क्या हुआ निकलो यहां से तुम कौन था यह तिप्ती ने तो कुछ निह बताया वो सकता है कि यह वही लड़का वह जो इसको स्टॉक कर रहा था चब इस कहा देखा था डिप्ती की ऑफिस की बाद सर मैदे कुछ नहीं कि House के साथ वे अच्छी दोस्ति इसलाश अपों करता थो उसको व भी दो दोनमबर्स से इसको इसम स्टो friendship पिचा करता था इस वज़े से हमारी फॉन पर बात यह होती थी उसके पाद हम दूरों एक दूसरी को पसंद भी करते थे ये लो थाइंक यू यार दिप्ती, तुमीती इंटेलिजन्ट हो एम्बीय भी क्या हुआ है तुमने ये कंपणी में क्यों फसी हो कि मैं तो बहुत अच्छे जॉब ओपर्स मिल सकते हैं वजी नियू संकेत मैंना बस सही मौके का इंतिजार कर रहे हूँ सही मौका मिलते ही मैं सीधा अब्रॉड सच में और जॉब के अलावा क्या सोचा है तुमने मतलब जो नहीं पता के तुम कैसे रियक कर अगूँ बट आइड यली लाइक हूँ या तुम भी मुझसे सर पसंद तो वो भी मुझे करती थी पर सर डिप्ति शादी करने के लिए तैयार ही नी थी तंकेत मैने तुमें कितनी मार बोला है कि मैं शादी के लिए अभी प्रिपेर नहीं हूँ यार दिप्ति तुम सिर्फ अपने बारे में सोच रही हो यार तुम उसे प्यार नहीं करती यार बार बार भाई सवाल मैंने बोल दिया अब मुझे इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करनी है संकेत सर उसके बातों से मेरा फोन उठाना ही बंद कर दिया इसलिए मैंने दूसरा नंबर लिया था और उसको कॉल करता था हलो अरे तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहो सर एक दो बार उसने फोन उठाया लेकिन मैं बात करने की हिमद जुटा नहीं पाया तुमारी पित्रत ना मैं बहुत अची तरीके से जानती हूँ और अब मुझे दुबारा फोन मत करना सर मैं तो बस उसको एक बर मिलना जाता था लेकिन उसका पोई ज़ाब ही नहीं जब तरी ये समझ माया कि वह तुझे वाइट कर रही है तो ये बात तेरे से बरदाश नहीं हुए इसलिए तुने दिप्ति को किट्नैप किया और उसके बाद उसका रेप किया और मडर करती सर क्या बात कर रहा आप मैं सहर्च पोल रहो मैंने उसके सथ कुछ भी नहीं क्या मैं कसम खाता हूँ जब तुमने उस लड़के को दीप्ति से जगड़ते हुए देखा तब मुझे क्यों नहीं बताया उससे दो बड़ी-बड़ी बाते कर रहे थे चब मुस्रीब पूछे लिए कू लड़का कौन है अरे भाई साब अगर तब बता देते ना तो बड़ी मुसीबत हो जाती ठीक है आज बता रहे हैं तो आप सुन रहे हैं क्या कहाना क्या चाहते हो तुम भाई साब कहना ये चाह रहे है कि आप दीप्ति को अच्छी तरह से जानते थे, वो कैसी थी, अगर तब बोलते न, तो कहते कि मेरी लाइफ में तांग जांग कर रहे हो, देख लिया न, आपने आप लोगों से कितना चुपा दिये थी वो, खबरदार जो मेरी बेटी के बारे में कुछ बोला तो, वो अब नहीं रही है और, नहीं, बाबे जी, मेरे कहने का मतलब ऐसा नहीं था, तुमारा सब मतलब समझते हुए, मुझे ये बता, कि तियुम दीप्ति के ओफिस के पास क्या करने गए थे, सर, दीप्ति की पोस्मोडम रिपोर्ट के मुताबिक, पहले दीप्ति को ड्रग्स देकर ब्योश किया गया, फिर उसका रेप किया गया, ये तो दीप्ति की लाश देखकर लगी रहा था, कॉज ओफ डेथ, सब्फोकिश्ण, लेकिन सर, किलर ये ही तक नहीं रोका, दीप्ति की लाश के साथ भी कई बर रेप किया गया, ये कोई विक्रित मासेकता बाला ही कर सकता है, संकेत ने कुछ गला, नहीं सर, लेकिना उसर, किलर ने दीप्ति की बॉड़ी से अपने डिया और पता करो कि संकेज से कनेक्टेश किसी भी आदमी के पास ब्लू कलर की बहने है, और सर, किसके अलावा राजन के बारे में एक बदा चलिया, राजन पे तक्रीबान एक साल पहले, एक लड़की ने मोलेस्टेशन का चार्ज लगा था, किसे स्ट्रॉंग नहीं था, इसलि अभी शेक, बुला, सर, राजन के बारे में पूछ ताश्की, तो राजन का एक हलपर गिरीश सामने आया है, तो उसके पास राजन का एक लैपटोप भी है, सार, ये राजन भाई का लैपटोप है, जिसमें राजन भाई ने वो लड़कों की गंदी-गंदी तस्वीर अख नहीं देजा पागा, चल निकल यास, चल, निकल! तो गुछे में आके मैं लड़कोप उठा के भागिया, साब ये लड़कोप में जो लड़की है, कौन ही है? साब, वो मालूम नहीं सेर मुझे राजन का दिप्ति को लेकर कैसा भीरता? साब, राजन भाई तो थोड़े आयास है, साब. मैंने साब को बताया था, साब. और दिप्ति मैड़म को लेकर उनकी नजर कुछ ठीक नहीं थी, साब. चीकिए, जाओ तू. टैंकिए, साब. टैंकिए, साब. कि अच्छी के साथ जिस तरह से रेप किया गया उसे तो यही लगते है कि ऐसी मान सिखता वाला आदमी इसा कर सकता है चेक करो, हो सकता है इसमें दिप्ती के भी फोटोग्रेफ साथ हो और आजन को लेकर हो साथ अच्छी के इसमें दिप्ती के अखरी कॉल तुझे किया था और सीथे सीथे बोल दिप्ती के रेप और मटर में तेरे साथ दूसा कौनशा मिलता सर मैंने कुछ नहीं किया है आपको जरूर कोई गलत फ़ह मी हो रही होगी तेरे लैप्तॉप में जो वो न्यूट पिक्चर्स हैं किन लड़कियों किया है मेरे लैप्तॉप में मेरा कौन सा लैप्तॉप अरे वो ही लैप्तॉप जो गिरिष मेरी दुखान से लेकर भागा था लेकिन सर वो लैप्तॉप मेरा नहीं है वो तो एक लड़का मेरी दु दुकान पर आया था और मुझे बेच के गया था दो हजार रुपए मिलेंगे इसके? ची कैदो जन्दी सर वो लेपटॉप बेचना चाहता था मैंने दो हजार रुपए में खरीद लिया मैंने सोचा था कि इसको उचे दाम में बेच दूँगा मुझे नहीं पता था कि उस लेपटॉप में वो सब फोटोज है को था वो लड़का? मुझे नहीं पता सर वो तु मैंने पहली बार अपनी दुकान पर देखा उस लड़के को सर मैं कि जददार आदमी ओई जददार आदमी सब पता गया हमने तेरे बारे में मॉलस्टेशन का चार्ज लगाता तुछ पर वो तो जूटा आरोप है सर मेरे उपर मैं सच बोल रहा हूँ ऐसे नहीं उखलेगा है उखलवाइस टॉप सर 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 मैंने लेपटोप चेक किया पर इसमें दीप्ती की कोई फोड़ो नहीं मिली हो सकता है दीप्ती की फोटोग्राफ इससे डिलीट कर दी गई है इसका डिलेटेट डेटा रिटेव करो ओके सर और एक बास सर यह सारी फोडोज मॉफ्ट है मॉफ्ट? जी सर यानि न्यूट पिक्चर्ज के ऊपर दूसरी लड़कियों के फेसेज लगाए गए और एक बास सर मैं जब लेपटोप चेक कर रहा था तो मुझे सरफराज नम का एक फोड़र मिला सार जिसमें इस लड़के के कई फोडोज है यह देगे लेपटोप से जादा कुछ से बता नहीं जला सा लेकिन जब मैंने लेपटोप के सीरेल नमबर से इसके बाइर का बता किया तो पता जला कि गुर्ला के रहने वाले सरफराज ने लेपटोप खरीदा है सार और यह देगे सार लेपटोपे भी ऐस लगा है हो सकता है सार लेपटोप खरीदने वाला सरफरास और फोल्डर के नदर जिसके फोटो हैं वो सरफरास यह दोनों एक ही है वह सुपाल है अभिशेक कुला पुलिस से कॉंड़ेट करो और सर फ्रास को लेकिए सर आईशाफ चलो गरमा करें चाहिए सूरी आईशाफ, मैं बहुत दिनों से तुमसे कुछ बात करना चाहरा था किस पारे में? माना कि तुम्हारी डिलेवरी में काफी कॉंप्लिकेशन्स थी लेकिन अब तुम फिट हो और जो ही भी एक साल की हो गई है आईशा तुम वही बिजनेस फिर से शुरू क्यों नहीं कर देती? जो तुम जुवैदा भावी के साथ करती थी? नहीं वसीम अब हालात बहुत बदल गए हैं मुझे नहीं लगता कि जुवैदा भावी दुबारा वो काम शुरू करना चाहेंगी तो तुम क्यों शुरू नहीं कर देती? क्यों? मेरा और जुवी का खड़ चलाना मुश्किल हो रहा है क्या? आईशा मैने तुमारी हर मुश्किल को आसान किया और तुम मेरे मुश्किल नहीं बन सकती और जुवी? उसका नाम नहीं लिया तुमने क्यों? वसर पराज का कुन है इसलिए है? जिस रड़ के ने तुझे लेक्टॉप पेचे, यह यह वह? नहीं सब, यह वह नहीं है इस का जबनवा सकता है इसको हाँ वो लड़का कुछ-कुछ ऐसा ही दिखता था दोजार रुपए मिलेंगी इसको चीक है दो दिप्ति का जहाँ जहाँ ना जाना था वहां की मैंने CCTV फुटेज चेक करने के लिए बोला था क्या अपडेट है उसको? पुलिस को सर्फरास से जोड़े ऐसे रास पता चाहाँ है दिप्ति की हत्या हुए अब दस दिन बीच चुके थे लेकिन दिप्ति के हत्यारे की तलाश में अब पुलिस को सर्फरास से जोड़े ऐसे रास पता चलने वाले थे जो इस केस को और भी उल्चा देने वाले थे सर सर मैंने कुडला पुलिस से कॉंटेक्ट किया तो मालुम चला कि सर्फरास पिछले डेट साल से लापता है लापता है? जे, सर सर, डेट साल पहले सर्फरास की मिस्सिंग कपनेट उसके बीवी ने दर्ज करवाई थी लेकिन कुडला पुलिस सर्फरास के बारे में कुछ पता नहीं लगा पाई और यह केस पिछले देड़ साल से अंसॉल्वड है देड़ साल से? ऐसा है किया इस केस में कि पिछले देड़ साल से यह सॉल्व नहीं हुआ? सर मनी यह केस टेडी किया इस केस के उपर कुछ खास काम नहीं हुआ था बस इस विलास नाम के आदमी के उपर शक्ट जताया गया था क्योंकि इसने सरफरास को आखरी कॉल किया था लेकिन सर इसके खिलाब बाद में कुछ मिला नहीं तो इसे छोड़ना पड़ा तेर साल पहले सरफरास गायब होता है और देड़ साल के बाद ये लड़का सरफरास का लैपटॉप राजन की दुकान पर भेज़ता है तिप्ती राजन को लास्ट कॉल करती है और राजन की दुकान पर जा रही होती है पीछ रास्ते में ही दिप्ती का कितैफ हो जाता है उसका रेप और मडर करतिया जाता है दिप्ती का रेप और मडर केस सर्फराज के केस से ज़रूर तालोक रखता है सर्फराज और इस स्कैच वाले लड़के के बारे में पता लगाने के लिए हमें फिलास और सर्फराज से तालोग रखने वाले सभी लोगों से मिलना पड़ेगा क्या हुआ आइशा कुछ नहीं है जी आइशा जी हूं बें स्पेक्टर अभी मन्यू जंदल क्राम ब्रांच हमें आपके पती सर्फराज के बारे में आपसे कुछ बात कर नहीं है सर्फराज के बारे में पूछे क्या पूछना है हमें आपके पती सर्फराज का लैपटॉप मिला है सर्फराज के लड़ाप कहा? और सर्फरास? दूण रहे है मुष्यार? दिरसल सर्फरास के लड़ाप दहीसर निक दुखान पर बेचा गए और जिसने बेचा है तो यह लड़का है अब जानती है इसको? नहीग सरफरास के लैपटॉप में हमें कुछ लड़कियों के फोडोग्राप्स मिने हैं उनके फेसेज कुछ न्यूज पिक्चर्स के साथ मौफ्ट किये गए दहीजर के इस एरिया में सरफरास का लैपटॉप बेचा गया रेचंड रेचंटे उसी अरिया में दिप्ती लड़की का रेप और मauख अगया चांथी आप दिप्ती को? कभी आपने देगा था सरफर्स के साथे से? जी नहीं मैं इस लड़की को नहीं जानती लेकिन मैं इतना जरूर जानती हूँ कि सर्फरास के लैपटॉप में बहुत सारी लड़कियों के फोटोग्राफ्स थे लेकिन मैंने कभी किसी लड़की के न्यूट फोटोग्राफ्स नहीं देखे वो यही थी लड़किया? नहीं, मैं इनमें से किसी को नहीं जानती लेकिन हा, सरफ्रास से जरूर जानना चाहती थे कि ये लड़किया कौन थी कौन है ये लड़किया और इनके फोटग्राफ्स तुम्हारे लड़क्टॉप में क्या करने हैं सरफ्रास अच्छा इसलिए तुम उस दिन अपना लैप टॉप मुझे नहीं दे रहे थे, है ना? शुप क्यों हो बोल हो सरफ्रास मेरा पास्ट तुमसे शादी करने से पहले ये सारी लड़किया मेरी लाइफ में आई थी एक करती और मैं सब से प्यार करता था फिर में से शादी क्योंकि? क्योंकि मैं इस अपके प्यार में नाकाम हो चुका था मैं नहीं चाहता कि हमारा रिष्टा नाकाम हो इतना सब जानते हुए भी मैंने सरफ्रास को माप कर दी लेकिन वो भरुसे के लायक ही नहीं था एक दिन वो ही हमें छोड़ कर चला गया लेकिन सरफ्रास की मिसिंग कंपने लिखवाते ये वाते तो आपने बता ही नहीं था क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि एक दिन वो लोट कर जरूर आएगा मेरे पेट में उसका बच्चा था लेकिन ना तो उसे मेरी परवाधी नहीं अपने बच्चे की अगर वसीम ना होते ना तो आज मैं जिन्दा होती नहीं मेरी बच्ची वसीम आप ही वसीम है जी सर्फ्रास का दोस्त है और अब हम पती बतनी है हाँ सर आज से डेट साल पहले से मैं सर्फ्रास के कॉंटेक में था सर वो एक ब्रोकर था और मुझे एक प्लॉट की तालाश थी सर और इसलिए मैं उससे मिला था और ये बात सर मैंने कुरला पुलिस को भी बताई थी लेकिन डेट साल बाद अब हमें पता चला है कि इस आदमे ने सर्फ्रास का लैप्टॉप देइसर में बेचा था क्या उस दुरान कभी इस आदमी को सर्फ्रास के साथ देखा था नहीं सर सर मुझे ध्यान में नहीं है शायद कभी देखा होगा सर्फराज के साथ मैं इसका नाम सर्फराज है ये डेड़ साल से लापता है कैसको जानते हैं हम लोग कभी दीप्ती के साथ देखा हो इसको और इसको जी नहीं सर तो क्या इन दोनों ने ऐसा शक है हमे शक करने की वज़े तो है जिस तरह से सर्फराज के गायब होते ही आईशा और वसीम ने शादी कर ली उससे तो यहीं लगता है कि सर्फराज खुद से गायब नहीं हुआ है बल्कि सर्फराज को गायब किया गया है वैसे भी जीसा आदमी के लैप्टॉप में इसनी सारी जड़कियों की न्यूड पिक्चर्स हो तो ने डिलीट के बिना अपना लैप्टॉप क्यों में जैए इसको ना तो आईशा ने पहचाना और नहीं वसीब पर ऐसा तो नहीं है कि ये दोनों इसको जानते हैं लेकिन हमसे सच चुपा रहे हैं सर मैंने ये स्केच हट जगा सर्कूलेट करवा दिया है इसके साथ साथ हमारी टीम अब ये भी पता लगा रही है कि सर्फराज और दीप्थी से जोड़े किसी भी इंसान के पास अगर ये सच है तो पॉसिबल है दिखती भी सर्फरांस का पास्ट लैप्टोप का डिलेटेट डेटा रिट्रीफ हा फिलाल तो नहीं सर जल्दी हो जाया हलो अभी चान कैसी आप आईशा तू लगता है अब तो आपने मेरा नंबर पर डिलेट कर दिया अपने मुबाइल से अरे नहीं वो फोन बदल दिया है बदल तो बहुत कुछ गया है भावी जिंदगी हर कदम पे नया मोड ले लेती है आईशा तो ये क्या केरी है अरे मैं कुछ समझी नहीं मुझे तो लगा था आप खुदी फोन करके बता देंगे लेकिन कोई बात नहीं मैं ही पूछ लेती पुलिस को क्या बताया आपने मेरे बारे में पुलिस? आईशा आईशा ये क्या केरी है तू? क्यों? पुलिस सर्फ्रास के बारे में पुछताश करने के लिए आपके पास नहीं आई सर अमने दीप्ति को ऑफिस के बाहर की पिछले दो महीने की कई CCT फुटेज चेक है उनमें से कई फुटेज में दीप्ति संकित के साथ देखाई दे रही है लेकिन सर्फुटेज में संकित दीप्ति को स्टॉक करता है लेकिन दीप्ति को लगता था कि कोई लड़का उसको स्टॉक करता था पीछा करता था बाकी की फुटेज भी चेक करो जी सर और एक बात है सर दीप्ति की हत्या से दो दिन पहले उसका चाचा उसके ऑफिस के बाहर देखा गया था मैंने और चेक किया तो पता चला कि दीप्ती का चाचा अक्सर दीप्ती के ऑफिस वाली एरिया में जाय करता था इसके खिलाब ला कर शे? अनमेरिट, जॉबलेस, फ्रस्टेटेड आदमी है सर शराब की भी ला थे कुछ साल पहले तक दीप्ती के पैरेंट्स के साथ ही रहता था दीप्ती के फादर इसकी आततों से परिशान थे इसलिए से अलग कर दिया जैश घर में अपना हिसा मांग रहा था सर और दीप्ती घर बेचने के खिलाफ थी हाँ सर ये बात सही है कि जैश चाहता था कि मैं घर बेच दू और उसे उसका हिस्सा दे दू लेकिन दीप्ती ये नहीं चाहते थी कि ये घर में के चाचा आप किस मूँ से अपना हक मांग रहे है लिप्ती हम दोनों भाईयों के बीछे मोली दरुब निये तुझे क्यूं क्यूं ना बोलो आप भूल गये जब आपको बिजनेस करना था आपने दस लाख रुपए का लोन लिया था और आपका बिजनेस तो ठप हो गया उसके किष्टे किस्ते चुकाईं मैंने और पापा ने तू हद से जादा नहीं बोल रही है हाँ क्यूं आप भी हद में कहां रहते हैं काम आपको आता नहीं है और नशा आप से छूटता नहीं है अपने हद मेरे जैश वो जो बोल रही है वो सही बोल रही है तो आपको कभी लगा नहीं कि जैश ऐसा कुछ सर माना कि जैश से हमारी बंती नहीं है लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता यह ऐसा समझ सकते हैं सर, लेकिन मुझे किसी पर भरोसा नहीं, मेरी बेटी को किसी दुश्मत से कम नहीं समझता था हूँ आप मुझे बारम था भावी जी मुझे बख्षेंगे नहीं, कि कि इतना गया गुजरा नहीं कि अपनी भती जी के साथ यह सब तो फिर उसके ऑफिस के अपना रहा था था, तिप्ति की हत्या से दो दिन पहले भी तुगा देखा गया, क्यों हो यह था था, मैं तो बस उसे मि के बताना चाहा रहा था कि मुझे मेरा हिस्सा मिल जाए और रास्ते में नाये, काम नहीं है साब, पैसा नहीं है, काम नहीं है, पैसा नहीं है, लेकिन तेरा दोस उमेश तो तुझे पैसे दे रहा था, कर्जा दे रहा था था ना तुझे, और रस पे दारों भी पिला रहा सर, इस लैप्टोब का डिलीक्टे डाटा रिटरीव कलिया गिया गया उपिल इसमें दीपति के फोटोस नहीं मिले यह तिखें — एक दूसरी लड़के के बिद्धेटपी मनतलब इस लड़की के फोटोग्राइफ् स मॉर०्ट नहीं किया गया नहीं सर, ये फोटोस मौर्वड नहीं किये गए, बलकि औरिजिनली ऐसे ही कहींचे गए हैं. जुब जुबैदा? क्या सोच गी? आपने हमेशा अपनी बहन के बारे में सोचा. कभी उसकी जिंदेगी दागदार नहीं होने दी. लेकिन मुझ पर लगा ये दाग मुझे हमेशा परिशार करता रहेगा. आप कुछ बोल क्यों नहीं रही है? सरफराज के लैपटोप में आपके ये फोटो होने की कोई तो वज़े होगी? वज़े थी, सरफराज आयास था, खलती हमारी भी थी. मैंने बिना जाने बिना परके अपनी बहन की शादी उसके साथ करवा दी. और उसके बाद उसको पड़ोस में घर दिलवा दिया. फिर वो मेरी बीवे पही तांग जहां करने लगा. मुझे कभी भी उसकी नियत पर शक नहीं हुआ. मैं और आईशा तो मिलकर एक साथ अच्छे से काम कर रहे थी. काम बढ़ भी रहा था. लेकिन फिर अचानक मुझे माइगरीन का प्रॉब्लम हो गया. आईशा, मैंनी चाहता है कि इस काम से जुबैदा को और ज्यादा तकलिफ हो. डॉक्टर ने दो महीने का हैवी कोर्स दिया है. देखो, इस दवा को खाने से इसको ज्यादा नीद आएगी. तुम बात को संझो. ऐसा करो कि कुछ दिल के लिए काम बंद कर दू. मेरी तब्यात की वज़ा से हमें कुछ ठायम के लिए हमारा काम बंद करना पड़ा. और एक दिन मैं दवा लेके बस अराम कर रही थी तो. आई बावई. यह वह आपको टेवेट इतनी है? नहीं वो थोड़ा सर बहुत जक्रा रहा था. अरबास बावई का है? आपकी तब्यत इतनी खराब थी तो आप मुझे बताना चाहिए थी. मैं दवा के नश्र में थी. और भेर अचानक ना जाने कैसे मेरी हांख लगी. और भेर उसने? भेर अरबास घर वापस आई तो मैं तुने सब कुछ बता दी. मैं तो उसी वक्त पुलिस के पास जाना चाहती थी. लेकिन इन्होंने मना कर दिया. उसके बाद हम यहां मेरे माई के चले आए. लेकिन... लेकिन सरफराज ने उसके बाद मुझे ब्राकमेल करना शुरू कर दिया. सरफराज तुम यह सही नहीं कर रहे हो. मैं आईशा को सब कुछ बता दूगी. तो बता दो. ड़ता नियू मैं. सरफराज? सरफराज, क्यों तो मेरी बहन और मेरी बीवी की जंदगी बरबाद कर आए? ठीक है. आप जैसा बोल रहे हो, मैं वैसा ही करूँगा. बस एक रात के लिए, जुबेदा को मेरे साथ छोड़ दूँ. अगर मेरी बात नहीं मानी, तो जुबेदा की फोटो इंटरनेट पे अपलोड कर दूँगा. सर, उसने नाट में दम कर दिया था. इसलिए तुम्हें उस अपने रास्ते जाटा थी? नहीं. इसकी बदस से? नहीं, सर. हम इसे नहीं जानते, सर. जुबेदा और अरबास सस्पेक्ट नजर आ रहे थी. लेकिन सरफरास के साथ क्या हुआ होगा, इसको लेकर पुलिस नतीजे तक नहीं पहुँच पा रही थी. और उन्हें उस आदमी की तलाश थी, जिसने सरफरास का लैपटॉप राजन को बेचा था. और पुलिस एक-एक करके हर लड़की को आइडेंटिफाई कर रही थी. लेकिन उन्हें से ज्यादा तर लड़कियों का कहना था कि वो सरफरास को ठीक से जानती तक नहीं थी. पुलिस के मन में बार-बार ये सवाल उठ रहा था कि देड़ साल पुराना वो केस दीपती के रेप और मुर्डर से कैसे जुड़ा था? सर, हमने इस पुड़ेज को क्लोजली एक्जामिन किया तो ये देखा. एक-दो जगा और ये दीपती के पीछे जातो हो देखा. शर्वा, पता करो इसके साथ दूसरा और कौन था? जी सर. सर, मैंने कुछ नहीं कहता. सर, मैंने कहा कहा सर. सर, मैंने कहा कहा सर. सर, पता चल गया है हमें. तुई दिपती को श्क्राइटो करता था पीज़ा करता था दो. और हमने तेरी उस मेकनिक दोस्त मैरेश के बारे में इन पता लगा लिए. जिसके गैरेश की बलू-करर की वैन में तुम दोनोंने मिलका, दिपती को किनाप किया. तेरे उस बगणिक दोस ने सबको उगल दिया है बेतर यही होगा कि तू उगलते सब राजन भाई नहीं है क्या? राजन भाई तो बाहर है अचा मेरे हार्ड ड्राइब टीक हो गया हाँ वो हो गया टीक मारा दो अच्छी लगती दिप्ती मुझे दिन रहत उसका चेहरा मेरे मन में घूमता रहता था चुना चाहता था मैं उसको पागल हो गया था मैं पागल प्यार करता था मैं उससे अगर मैं इसको ये बात बुलता तो और कहीं ही मालती तो मालूम था दिन वो राजन भाई के दुकान पर आने वाली आप दुकान पर आके ले जा सकती है अपने दूसका अपना ना के ठालिया उसको मरते तब तक दूसका रिप करता रहा और मरने के बाद भी बोलता है प्यार करता और इतना कुट्टो कि इसकी चीखे पुलिस टेशन के एक एक किलोमीटर दूर तक सुनाई देनी चाहिए चाप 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 दीप्ती एक ऐसे गुना का शिकार हुई थी जिसको लेकर हम आए दिन आखरोश से भर उठते हैं पर कुछ कहते नहीं कुछ करते नहीं और आज ये बेबसी हम सब महसूस कर रहे हैं लेकिन इसकी कोई रोक थाम नजर नहीं आ रही दीप्ती रेप और मर्डर केस पुलिस सॉल्व कर चुकी थी लेकिन सरफराज मर्डर केस अभ भी बिना नतीजे के था पुलिस अभी सरफराज को मिसिंग मान का ढून रही थी जो कि जुबेदा और कई और लड़कियों का गुनेगार नजर आ रहा था सरी स्कैच इस शाद नाम के लड़के का है ये साइन में एक प्रेक्टरी में काम करता है और स्थ एक महीने से गायब और ये भी पता चला है कि ये शाद इस विलास के तुक में भी था जब ठे़ साल पहले सरफराज गायब हुआ था तो उसे अखरी कॉल इसी नहीं किया था साथ ने दोट था साथ और उन लटट अप मेरे अस्टोरूम में रखा हुआ था साथ मेरा पूचर उठा के ले गया और उसे बेज़ दिया साथ तो शाथ इसर कहा है आपने उसका स्कैच दिखाया था ना मैं डर गया था साथ मैंने उसे गाओ भेज दिया तो तूने और तो फिर कौन मिलावा था तेरे साथ तहा है सरफराज का कि अलके साथ हलो विलास भाव हरे बताओ क्या खित्मत करूँ आपकी हरे बहुत इंतिजार करा है आपने सरफराज ने जब मेरी बेटी जुबेदा के वो वो गंदी पोटों खीचे तब वो मेरे दामाद पे साथ मे मेरी बेटी के तरह मैं भी चाहता था कि हम पोलिस के पास जाए मगर मेरा दामाद नहीं माना अगर हम पोलिस के पास गये तो हमारी बहिन की जिंदगी बरiczए और किसे बात है कर रहे आप आट समझे अब अगर फोले सावने अ कर यह बड़े बात आई तो हमारी बड़ी ब कर दे अपनी बेटी दे दे सिर्फ एक रात के लिए राज तो ये सभी नहीं कर रहा है समझा है चले जया जो करना कर ले जुलास को तो मैं काफी दिनों से जानता था वो सारा करजा लेकर रखाता उसने मुझसे और तुमने उसको बोला कि अगर वो तुमारा साथ देगा तो तुम उसका सारा करजा माफ कर दो मैंने जो भी किया अपनी बेटी के अब्रू बचाने के लिए किया और मुझे उसका जरा भी अफसोस नहीं है। जुबेदा के पिता यूसुफ ने कहा कि उसे अपने किये का कोई पचतावा नहीं है। और हमारे समाज और हमारे आसपास शायद ऐसे कई लोग होंगे जो शायद ये सोचते होंगे कि सिर्फ सर्फराज ही क्यूं। अगर दीप्ती के गुनेगार गिरीश का भी सर्फराज जैसा ही अंजाम होता तो शायद गलत नहीं होता। खाल ही में हमारे देश में ऐसा बहुत कुछ हुआ जहां महिलाओं के साथ गलत करने वालों को सूली या गोली किसी भी तरह से इनसाफ दिलाने की मांग उठ रही थी। लेकिन इनसाफ के मामलों में जजबात और फितूर से नहीं बलकि कानूनी प्रक्रिया से ही फैसलों तक पहुँचना चाहिए। अगर जुबेदा का पती अर्बाज पहले से ही पुलिस की मदद देने का फैसला कर लेता तो जुबेदा के पिता की बेबसी का फितूर उन्हें आज कटगरे में लाकर खड़ा नहीं करता। अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी क्राइम पिट्रोल सतर्क के ब्लैक हैड्लाइन जध्याय में एक और नए केस के साथ। और याद रखें, क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं। सतर्क रहें, सुरक्षित रहें। जैहन।